नमस्कार। का नाम लेना चाहती हूँ। शायद हर कवि माँ पर लिखता ही है तो मैं अपनी पहली कविता माँ पर शुरू करती हूँ। कुछ पंक्तियाँ हैं माँ पर, उसके बाद मैं अपनी और कविताएँ प्रस्तुत करूँगी। माँ बस माँ होती है, उसकी उपमा और नहीं। ममता का ऐसा सागर है, जिसका कोई छोर नहीं। माँ बस माँ होती है, उसकी उपमा और नहीं। दीप शिखा सी जली हो तुम हमको रोशन करने। खुद भूखी सोई हो हमको भोजन देने। पाप पुण्य का भेद भुलाकर हर पल मेरा साथ दिया। अरुणाई के सूरज को मेरे माथे पर टांग दिया। स्नेह का ऐसा बंधन हो तुम, जिस पर कोई ज़ोर नहीं। माँ बस माँ होती है, उसकी उपमा और नहीं। माँ का तो कोई वर्णन करना मुश्किल ही है, इसलिए मैं अब सीधे अंतिम बंद पर चली जाती हूँ। कविता बहुत बड़ी है। मेरी सांसों में, मेरी सांसों में, मेरी धड़कन में तुमको ही पाती हूँ। कथा कहानी किस्से लोरी में अब भी मैं सो जाती हूँ। कितनी खुश हुई होगी तुम मेरे चलने कहने सुनने पर। ये सब जान गई हूँ मैं मेरे माँ बनने पर। पर दादी नानी बनकर भी लगता। पर दादी नानी बनकर भी लगता, तुम बिन कोई ठोर नहीं, माँ बस माँ होती है, उसकी उपमा और नहीं, माँ बस माँ होती है, उसकी उपमा और नहीं। धन्यवाद। साथियों, ज़्यादातर कविता ही लिखती हूँ और कविताओं के मेरे पाँच संग्रह आ चुके हैं। अब कुछ कहानियों का प्रयास कर रही हूँ तो अभी तक साढ़े तीन कहानियाँ लिखी है। यानी कि तीन पूरी और एक अधूरी। तो साढ़े तीन कहानियाँ। <clears throat> देखा जाए तो हर रचना अधूरी होती है। उसके बाद भी बहुत कुछ कहना रह जाता है, चाहे वो कविता हो, चाहे कहानी हो या कोई भी रचना हो, विधा हो। तो इस अधूरापन में का भी, अधूरेपन का भी एक अपना अलग अलग आनंद होता है और एक अपना अलग सौंदर्य होता है। तो मैं उसी सौंदर्य को, उस अधूरेपन के सौंदर्य को सबसे पहले मैं प्रस्तुत कर रही हूँ अपनी कविता के माध्यम से। शीर्षक है कविता का, आधे का पूरापन। ज़िंदगी तो आधी भी सुंदर हो जाती है। ज़िंदगी तो आधी भी सुंदर हो जाती है, वक्त की आधी रोटी भूख मिटा देती है।
आधे बिस्तर पर भी मीठे सपने आते हैं। आधी चॉकलेट, आधा बिस्किट, आधी चाय का नशा ही कुछ और है। आधे आधे ठंड भाग जाती है। आधा बसंत महक उठता तो आधा पतझड़ भी खिलखिलाता है। आधा दुख, आधा सुख भी आधा आधा बांटा जा सकता है। आधे में ही बंद है पूरी ज़िंदगी, इसलिए तो है मेरे आधे हम सफ़र, आधा चाँद ही पूरे चाँद से ज़्यादा खूबसूरत होता है। आधा चाँद ही पूरे चाँद से ज़्यादा खूबसूरत होता है। धन्यवाद चंद्रा सोनी जी, मोहन सिंह जी, धन्यवाद। अब मैं अपनी कुछ छोटी छोटी कविताएँ लेके आ रही हूँ। ये छोटी सी किताब है पत्ते मेरी, इसमें छोटी छोटी सी कविताएँ हैं। तो उसमें से कुछ कविताएँ मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, कुछ छोटी छोटी सी कविताएँ। एहसान मानना सदा, एहसान मानना सदा उन पत्तों का जिन्होंने पीढ़ियाँ कुर्बान कर दी। एहसान मानना सदा उन पत्तों का जिन्होंने पीढ़ियाँ कुर्बान कर दी, तुम्हें पेड़ बनाए रखने के लिए यूँ ही नहीं कोई बन जाता पूजनीय, यूँ ही नहीं कोई बन जाता पूजनीय। छोटी सी कविता है। एक और छोटी सी कविता। कोरोना हुआ शायद उसे, कोरोना हुआ शायद उसे, सूख गए उसके फेफड़े, दुबला गई इतनी कि हड्डी दिखने लगी। कहाँ ऑक्सीजन सिलेंडर, कहाँ ऑक्सीजन सिलेंडर, कोई तो रख दो उसे वेंटिलेटर पर। नदियों का कोई अस्पताल नहीं होता क्या, नदियों का कोई अस्पताल नहीं होता क्या। धन्यवाद। मेरी छोटी सी एक और कविता इसी पत्ते से, पत्ते नामक संग्रह से। एहसान मानना सदा, एहसान मानना सदा उन पत्तों का जिन्होंने पीढ़ियाँ कुर्बान कर दी। एहसान मानना उन पत्तों का जिन्होंने पीढ़ियाँ कुर्बान कर दी, तुम्हें पेड़ बनाए रखने के लिए यूँ ही कोई नहीं बन जाता पूजनीय। ये कविता मैं दोबारा पढ़ दी आपको। एक और छोटी सी कविता। लगातार हिचकियों के बीच, लगातार हिचकियों के बीच इस झूठ से सुकून पाती हूँ कि तेरी स्मृतियों में मेरी स्मृतियाँ ठहरी हुई हैं, कि तेरी स्मृतियों में मेरी स्मृतियाँ ठहरी हुई हैं।
एक और छोटी सी। पीले पत्ते पर भी लिखना चाहती हूँ प्रेम। पीले पत्ते पर भी लिखना चाहती हूँ प्रेम, हरियाए पत्ते से हरा रंग लेकर शायद बचा सकूँ पीले में कुछ हरापन। शायद बचा सकूँ पीले में कुछ हरापन। नमस्कार आशुतोष भाई साहब बहुत बहुत आभार आप आए, मुझे उत्साह मिला। अब मैं अपनी अगले संग्रह से मैं कुछ कविताएँ आपके लिए ला रही हूँ। ये संग्रह है मेरा एक मुट्ठी प्रेम। इससे मैं कुछ कविताएँ आपको सुना रही हूँ। कविता का शीर्षक है, क्या यही दोस्ती? कविता मन के एकांत की अनुभूति है, जिसे हम शब्द दे देते हैं। तो दोस्ती के ऊपर ये कविता, दोस्ती सबसे बड़ा रिश्ता है इस संसार में। दोस्ती के ऊपर ये कविता। कोई अचानक टपक पड़ता है बूंद की तरह। कोई अचानक टपक पड़ता है बूंद की तरह या हवा के झोंके की तरह आकर सहला जाता है आंसुओं को। गुनगुनी धूप की उष्मा की तरह मिटा देता है रात की भयंकर शीत। गुस्से को चरम पर पहुंचाकर खाता है गालियाँ। गुस्से को चरम पर पहुंचाता, पहुंचाकर खाता है गालियाँ। साइकिल पर डबल चलते हुए मस्ती से पीछे बैठकर आइसक्रीम खाना और पीठ पर पहुँच देना। प्यार और गुस्से में शामिल होकर बिल्कुल अपना बन जाना। प्यार और गुस्से में शामिल होकर बिल्कुल अपना बन जाना, पता नहीं यही दोस्ती है क्या, कभी सोचा ही नहीं, उसने सोचने ही नहीं दिया। बस बना रहा, मेरे होने न होने से भी परे, मेरा अपना। बस बना रहा, मेरे होने न होने से भी परे, मेरा अपना। मेरी कविताएँ कुछ स्त्री विमर्श की हैं, कुछ प्रेम की, कुछ दोस्ती की। स्त्री के अपने छोटे छोटे दुख या बड़े बड़े दुख कह लीजिए। तो पहल एक कविता है ये, घर। माँ ने कहा, ये तेरा घर नहीं। बचपन से ही हम सुनते आते हैं कि ये तेरा घर नहीं, तू पराई है। माँ ने कहा, ये तेरा घर नहीं, मैं दूसरे घर के सपने देखने लगी।
माँ ने कहा, ये तेरा घर नहीं, मैं दूसरे घर के सपने देखने लगी। जब वहाँ गई तो सास ने कहा, दूसरे घर की आई लड़की, क्या जाने हमारे घर को? जब वहाँ गई तो सास ने कहा, दूसरे घर की लड़की, क्या जाने हमारे घर को? अवाक रह गई, अवाक रह गई, कहाँ तलाश करूँ घर को? कहाँ मेरा घर? चुपचाप सर झुकाए काम करती रही। घर में अपने को और अपने में घर को तलाशती रही। घर में अपने को और अपने में घर को तलाशती रही। बूंद बूंद प्यास बढ़ती रही, बूंद बूंद मैं सूखती रही, बूंद बूंद मैं सूखती रही। एक छोटी सी कविता है, अब रंग बदल देते हैं, मोहब्बत की कविता। बस, छोटी सी कविता है, मोहब्बत। बस तुम्हारी एक ही बात अच्छी नहीं लगती। बस तुम्हारी एक ही बात अच्छी नहीं लगती, मोहब्बत के नाम पे मुस्कुराना और चुप रहना। और तुम कहते हो? और तुम कहते हो मोहब्बत ऐसी ही होती है, थोड़ा सा मुस्कुराना, थोड़ा सा चुप। किताब से ले रही हूँ, जिसका शीर्षक है लौटना ज़रूर। पहले मैं इसकी शीर्षक कविता ही आपके सामने प्रस्तुत कर दूर चले गए हो तो अपने जन्म स्थान पर एक बार लौटना ज़रूर। दूर चले गए हो तो अपने जन्म स्थान पर एक बार लौटना ज़रूर। सूंघना वहाँ की हवाओं को, सूंघना वहाँ की हवाओं को, छूना वहाँ की मिट्टी को, बचपन की कुछ किलकारी और थोड़ी सी मासूमियत समेटकर बचा लाना अपने जहन में। इसी मासूमियत समेटकर बचा लाना अपने जहन में लौटना लौटना ज़रूर कभी उस स्कूल या संस्थान में, लौटना ज़रूर कभी उस स्कूल या संस्थान में जहाँ से अक्षरों की उपासना की, शब्दों की ममता समझी। बालपन की मित्रता के भोलेपन को रख लेना अपनी मुट्ठी में भरोसा बनाकर। लौटना ज़रूर लौटना ज़रूर अपने पहले प्रेम की ओर। लौटना ज़रूर अपने पहले प्रेम के करीब, देखना, निहारना मन की आँखों से। देखना, निहारना मन की आँखों से और रख लेना दिल में उसे नफरत के खिलाफ। एक बार लौटना ज़रूर। एक बार लौटना ज़रूर शमशान में। एक बार लौटना ज़रूर शमशान में किसी को अग्नि देकर आओ तब। एक बार लौटना ज़रूर शमशान में किसी को अग्नि देकर आओ तब। समझने की कोशिश करना वीराने की भाषा।
समझने की कोशिश करना वीराने की भाषा, महसूस ना राख के स्पंदन को, शेष होती उम्मीदों और सपनों को। उठा लाना संग में उन्हें स्मृतियों के साथ। उठा लाना उन्हें स्मृतियों के साथ। एक बार लौटना ज़रूर। एक बार लौटना ज़रूर, जहाँ से बार बार पुकारता हो कोई। एक बार लौटना ज़रूर, जहाँ से बार बार पुकारता हो कोई। उसकी अंतिम पुकार, उसकी अंतिम पुकार और अपने अंतिम समय से पहले लौटना ज़रूर, एक बार लौटना ज़रूर। ये इसकी शीर्षक कविता है और इसी तरह की लौटने पर ही एक और कविता मैं आपके सामने रख रही हूँ। ये चिड़ियों के लिए है, पर्यावरण के लिए है और प्रतीकात्मक है। चिड़िया को हम और भी कई संदर्भों में देखते हैं। तो शीर्षक है इसका, चिड़ियों तुम घर लौटना ज़रूर। चिड़ियों तुम शाम होते ही घर लौटना ज़रूर। चिड़ियों तुम शाम होते ही घर लौटना ज़रूर। दाना खिलाना अपने बच्चों को भरपेट, खेलना उनके साथ। दाना खिलाना अपने बच्चों को भरपेट, खेलना उनके साथ। मोहन सुबह ही तो निकला था घर से। मोहन सुबह ही तो निकला था घर से, पर लौटा नहीं। छितरी लाशों के बीच पहचाना गया उसे, उसकी संगाई, सगाई की अंगूठी से। छितरी लाखों, ला, छितरी लाशों के बीच पहचाना गया उसे, उसकी संगाई, सगाई की अंगूठी से। और सलीम? और सलीम कहकर गया अम्मी को, अभी आता हूँ। और सलीम कहकर गया अम्मी को, अभी आता हूँ, पर उसकी निर्जीव देह ही आई खून से लथपथ। लक्ष्मी, नफीसा और मेरी का तो पता ही नहीं चला आज तक। लक्ष्मी, नफीसा और मेरी का तो पता ही नहीं चला आज तक। नमक लेने गई थी दुकान पर। कबीर रो रहा बाज़ार में खड़ा हुआ। रसखान गुमसुम है। कबीर रो रहा बाज़ार में खड़ा हुआ रसखान गुमसुम है। बाबा धूमिल और दुष्यंत चिंतित हैं। पाश और मंटो क्रोध में हैं। बाबा धूमिल, बाबा और धूमिल और दुष्यंत चिंतित हैं। पाश और मंटो क्रोध में हैं। कई मासूम आँखों में अभी भी बाकी है इंतज़ार। चिड़ियों, तुम ऐसा मत करना, शाम होते ही घर लौटना ज़रूर। अपने बच्चों को दाना खिलाना भरपेट, खेलते हुए उड़ना सिखाना उन्हें। विस्तृत आकाश में बाज से टकराना और बचना ज़रूर सिखाना उन्हें। बचे रहना सबसे ज़रूरी है, मेरी प्यारी चिड़ियों, बचे रहना सबसे ज़रूरी है। बंजारन माँ, इस कविता का शीर्षक है बंजारन माँ। बड़े से घर को समेट कर रखने वाली माँ, बड़े से घर को समेट कर रखने वाली माँ एक टीन के छोटे से बक्से में समेट लेती है अपनी गृहस्थी। बड़े से घर को समेट कर रखने वाली माँ एक टीन के छोटे से बक्से में समेट लेती है अपनी गृहस्थी। एक कुछ धोती, एक शाल, पति की फ़ोटो और नन्हे के लिए ताबीज। एक धोती, कुछ शा, एक कुछ धोती, एक शाल, पति की फ़ोटो और नन्हे के लिए ताबीज। कभी बड़ी बड़ी और सुंदर रही आँखों पर चश्मा चढ़ाए मिचमिचाती रहती है। कुछ सपनों की झुर्रियाँ पलकों पर रखे। कुछ सपनों की झुर्रियाँ पलकों पर रखे हुए संतानों के बीच डोलती रहती है। संतानों के बीच डोलती रहती है, करती है उनकी फ़िक्र माँ, करती है उनकी फ़िक्र माँ, चाहती है अपने हाथों से बनाकर खिलाना, चाहती है अपने हाथों से बनाकर खिलाना साजा, राबड़ी और बेसन की बर्फ़ी, जिसे खाने की होड़ लगती थी बच्चों में, जिसे खाने की होड़ लगती थी बच्चों में, आज भी रखती है उनके लिए व्रत मंगलवार और संतान सप्तमी का। आज भी रखती है उनके लिए व्रत मंगलवार और संतान सपने में सप्तमी का। डरती है जिंद महाराज और भैरव बाबा से। डरती है जिंद महाराज और भैरव बाबा से दिया लगाकर धोख देना नहीं भूलती रोज। भले ही संतान भूल जाए उनका टूटा चश्मा बनवाना या उनकी दवा। आते जाते असीसती है सबको। आते जाते असीसती है सबको, अपने से लंबे होते नाती पोतों को देखकर झुकी कमर तन जाती है गर्व से। जीवन के हर संघर्ष में जीत हासिल करती माँ। जीवन के हर संघर्ष में जीत हासिल करती माँ, नहीं जीत पाती अब बहू बेटे नाती पोतों का मन। नहीं जीत पाती अब बहू बेटे नाती पोतों का मन। बंजारन सी भटकती रहती है, कभी इसके पास, कभी उसके पास। अब उन्हें ना कोई रोकता है, ना कोई बुलाता, फिर भी हुलसती चल पड़ती है हर घर को अपना घर समझकर। फिर भी हुलसती चल पड़ती है अपने घर को अपना घर समझकर। कविता का शीर्षक है पत्ता। बन जाना चाहती हूँ तुम जैसे घने छायादार शजर का एक पत्ता। बन जाना चाहती हूँ तुम जैसे घने छायादार शजर का एक पत्ता हज़ारों लाखों पत्तों के साथ। जानती हूँ जानती हूँ मौसम बदलते ही पीली पड़कर गिर जाऊँगी। जानती हूँ मौसम बदलते ही पीली पड़कर गिर जाऊँगी, दूर कहीं उड़ जाऊँगी। बस इतना करना, बस इतना करना, जब पीलापन लिए गिरूं तो रख लेना करीब ही, धरती में मिला देना, मिटा देना, जड़ में सोख लेना।
फिर फिर जब नए पत्तों के निकलने का समय हो, अपनी जड़, तने और डालियों में से गुजार कर। फिर जब नए पत्तों के निकलने का समय हो, अपनी जड़, तने और डालियों में से गुजार कर बना लेना एक हरियाया पत्ता, सजा लेना खुद पर गर्व बनाकर। सजा लेना खुद पर गर्व बनाकर यही क्रम चलता रहने, यही क्रम चलता रहे बनने और मिटने का, मात्र उम्र पूरी होने से पूरा नहीं हुआ जा सकता। मात्र उम्र पूरी होने से पूरा नहीं हुआ जा सकता, पूरा होने से ही पूरा हुआ जा सकता है। तुम ही मेरी इच्छा का आदि और अंत हो प्रिय। तुम ही मेरी इच्छा का आदि और अंत हो प्रिय। बन बन कर मिटना चाहती हूँ, मिट मिट कर बनना चाहती हूँ। तुम में ही मरकर, तुमसे ही होकर, तुमसे ही जन्मना है मुझे। तुमसे ही, तुम में ही मरकर, तुमसे ही होकर, तुमसे ही जन्मना है मुझे। बार बार, हर बार हर बार। स्त्री विमर्श की कविता, इसमें एक कुछ नए प्रयोग किए हैं मैंने तो आप ध्यान दीजिए। शीर्षक सा से हा तक। मुझे पढ़ना सिखाया माँ ने और उनकी माँ ने। मुझे पढ़ना सिखाया माँ ने, उनको उनकी माँ ने और शायद उनको उनकी माँ ने सिखाया होगा। पीढ़ी दर पीढ़ी सिखाने की परंपरा को निभा रही मैं। पीढ़ी दर पीढ़ी सिखाने की परंपरा को निभा रही मैं अपनी बेटी को सिखा रही थी सा से सहनशीलता, सहमति, समझ, समझौता, सिर झुकाना। पीढ़ी दर पीढ़ी सिखाने की परंपरा को निभा रही मैं अपनी बेटी को सिखा रही थी सा से सहनशीलता, सहमति, समझ, समझौता, सिर झुकाना। माँ, सा से आगे हा भी सिखाओ ना। माँ, सा से आगे हा भी सिखाओ ना, बेटी ने ठुनकते हुए कहा तो सहम गई। बेटी ने ठुनकते हुए कहा तो सहम गई, टाल गई, थोड़ा डर भी गई, खूब घी गुड़ मिलाकर रोटी, मीठी रोटी देकर बहला दिया उसे। खूब घी गुड़ मिलाकर मीठी रोटी दे बहला दिया उसे। आज इतने बरसों बाद देखा। आज इतने बरसों बाद देखा मेरी बेटी अपनी बेटी को सा से आगे हा भी पढ़ा रही थी। आज इतने बरसों बाद देखा मेरी बेटी अपनी बेटी को सा से आगे हा भी पढ़ा रही थी। खुशी से आँखें डबडबाया। खुशी से आँखें डबडबा आई, धुंधले हो गए आकार, सुनाई देती रही आवाज़, हा से हक, हा से हक, हकीकत, हिम्मत, हौसला, हुनर। अपनी आँख पोंछते हुए गर्व से आशीषती रही दुनिया की सब बेटियों को।
अपनी आँखें पोंछते हुए गर्व से आशीषती रही दुनिया की सब बेटियों को। मेरी अगली कविता का शीर्षक है नाक। ये भी स्त्री विमर्श की एक कविता है। <clears throat> नाक। पीठ में दर्द, कंधे झुके हुए। पीठ में दर्द, कंधे झुके हुए, पूरी सांस भी नहीं ले पा रही। पीठ में दर्द, कंधे झुके हुए, पूरी सांस भी नहीं ले पा रही। कितना बोझ, उफ, माँ के भय का बोझ। माँ के भय का बोझ, पिता की इज़्ज़त का भार, भाई की इमेज का सवाल। हम स्त्रियों पर सारा सम्मान, अपमान स्त्रियों पर ही छुपा, लग, छुपा हुआ है या लादा हुआ है कह सकते हैं। उसी में दबे रहते हैं। कितना बोझ, उफ, माँ के भय का बोझ, पिता की इज़्ज़त का भार, भाई की इमेज का सवाल, पति की सोसाइटी का चलन, बेटे की बेस्ट मम्मी बनने की ज़िम्मेदारी। अच्छी माँ, बेटी, बहन और पत्नी बनने के पहाड़ रखे हैं मैं पीठ पर। अच्छी माँ, बेटी, बहन और पत्नी बनने के पहाड़ रखे हैं पीठ पर। बार बार जांची जा रही, सांचे में ढाली जा रही, तराशी जा रही। बार बार जांची जा रही, सांचे में ढाली जा रही, तलाशी, तराशी जा रही, प्रेम की कोई जगह ही नहीं, कहाँ रखूँ? प्रेम की कोई जगह ही नहीं, कहाँ रखूँ? प्रेम का कोई सांचा या खांचा नहीं, यहाँ कोई योग्यता ज़रूरी नहीं। सबकी नाक टिकी है। सबकी नाक टिकी है मेरी हर गतिविधि पर। सबकी नाक टिकी है मेरी हर गतिविधि पर। मेरे हंसने, खाने, रहने, सोने पर सबकी नाक का भार संभालना है मुझे। इन सब के बीच मेरी नाक पता नहीं कहाँ दब गई। इन सब के बीच मेरी नाक पता नहीं कहाँ दब गई। मात्र नथनी पहनने से नहीं होता नाक होने का एहसास। मात्र नथनी पहनने से नहीं होता नाक होने का एहसास। अब एक अंतिम कविता आपके सामने रख रही हूँ। हमारी किताबें, हम जो भी किताबें पढ़ते हैं उसमें से कुछ किताबें बहुत प्रिय हो जाती हैं हमारी और उसका जो पात्र है हमारे जीवन का पात्र बन जाता है। हम भी उसी, उसके साथ कल्पना के रंग में रंगने लगते हैं। ऐसा ही एक मेरा पात्र है, प्रिय पात्र, धर्मवीर भारती की कनुप्रिया पढ़ते हुए कनु बन गया मेरा एक प्रिय पात्र। तो उस कनु, उसी आधार, उसी को पढ़ते हुए मैंने ये कविता लिखी थी। तुम मेरे कौन हो कनु?
कनुप्रिया कनुप्रिया पढ़ते हुए सवाल उठते रहे मेरे अपने कनु से। कनुप्रिया पढ़ते हुए सवाल उठते रहे मेरे अपने कनु से, तुम मेरे कौन हो कनु? प्रेम का विस्तार खोजती रही, जितना खोजा डूबती ही गई, सूक्ष्म होती गई। कुछ भी नहीं रहा बीच में, कुछ भी नहीं रहा बीच में, हवा भी नहीं, प्रश्न भी नहीं। प्रश्न तो शंका में निहित होते हैं। प्रश्न तो शंका में निहित होते हैं, तुम ना तो प्रश्न हो, ना उत्तर। दो ध्रुवों के मानिंद आकर्षण में बंधी प्रेम में चलती रही, खुद से छूटती रही। मैं और तुम में अंतर ही नहीं रहा तो हर शब्द भी निरर्थक होता गया। मैं और तुम में अंतर ही नहीं रहा तो हर शब्द भी निरर्थक होता गया। जो सत्य है, शाश्वत है, काल से परे है। जो सत्य है, शाश्वत है, काल से परे है, उसे किसी नाम की ज़रूरत है क्या? अब कनु को किस परिभाषा में बांधू? अब कनु को किस परिभाषा में बांधू? जो परे है अणु और परमाणु से, जो रचता है सब, जो सृष्टि में है, ब्रह्मांड में है, जिसमें मैं विचरती एक कण सी। जो परे है अणु और परमाणु से, जो रचता है सब, जो सृष्टि में है, ब्रह्मांड में है, जिसमें मैं विचरती एक कण सी, और इस कण के कण कण में कनु समाया। और इस कण के कण कण में कणु समाया, कैसे पूछूँ? कैसे पूछूँ? तुम मेरे कौन हो कनु? तुम मेरे कौन हो कनु? धन्यवाद।